आज क्लीन एनर्जी और क्लाइमेट चेंज से लेकर हेल्थ केर तक ऐसे सभी छेत्रों में स्टार्ट अप के लिए इनोवेशन के इन्फिनिट अवसर हैं। हमारे देश में तुरिजम का जो पोटेंशल है उसे बढ़ाने में भी स्टार्ट अप्स की बड़ी भूमी का है। हमारे देश के जो कुटी रुद्योग है हत करगाव और बुनकरों का जो शांदार काम होता है उसकी ब्राणिंग में उसे अंतरास्तिय बजार तक पहुंचाने के लिए भी हमारे स्टार्ट अप्स एक बहुत बड़ा नेटवर्ग बहुत बड़ा प्रेटफॉर्म दुनि बात के हमारे आदिवासी भाई बहन बनवासी भाई बहन इतने सारी खुबसूरत प्रोडक्स मनाते हैं वो भी स्टार्ट अफ के लिए काम करने के लिए एक बहुत बड़ा विकल्प नया फिल्ड बन सकता है इसी तरह आप जानते हैं कि भारत मोबाईल गेमिंग के मामले में दुनिया के टॉप फाइव देशों में हैं भारत की गेमिंग इंडस्टी की ग्रोथ रेट 40% से भी ज्यादा है इस बार के बजेट में हमने ABGC याने की एनिमेशन, विज्यूल इफेक्ट, गेमिंग और कॉमिक इस सेक्टर को सपोर्ट पर भी जोड दिया है भारत के स्टार्ट अफ के लिए भी एक बड़ा सेक्टर है जिसका वो नेत्रुत्व कर सकते हैं ऐसे ही एक सेक्टर हैं, टॉइ इंडस्ट्री, टॉइस को लेकर भारत की बहुत सम्रुप्त विरासत रही है भारत के स्टार्ट अप्स इसे सारी दुनिया के आकरशन का केंद्र बना सकते हैं अभी टॉइस के ग्लोबल मार्केट शेहर में भारत का योगदान सिर्फ एक प्रतिसहत से भी कम है इसे बढ़ाने में भी मेरे देश के नवजवान, मेरे देश के आईडियाज को लेकर के जी रहे नवजवान स्टार्ट अप लेकर के आएं बहुत बड़ा योगदान कर सकते हैं मुझे देखकर बहुत अच्छा लगता है कि भारत के आट सो से जादा स्टार्ट अपस आपको भी सुन करके खुछी होगी आट सो से जादा स्टार्ट अपस खेल कुद के काम में स्पोर्ट से जुड़े हुए हैं तिसने सोचा नहीं होगा कि ये भी एक शेत्र हैं इसमें भी जिस प्रकार्जे भारत में एक स्पोर्ट्समेंट का कल्चर खड़ा हो रहा है स्पोर्ट्स का स्पिरिट प्यादा हुआ है स्टार्ट अप के लिए इस खेत्र में भी अनेक संभावना है